Hello friends, this is Panjwani again. Friends, P H P MySQL project development video lecture series में आपका स्वागत है। हम देख रहे हैं civil problem resolution project development. So database हमने पिछले वीडियो लेक्चर में क्रिएट किया था। अब हम चाहते हैं कि जो भी हम यहाँ पे फॉर्म्स वगैरह बनाएंगे उसमें हम जब ये डेटा फिल करेंगे और सबमिट करेंगे तो हमें या तो डेटा इंसर्ट करना रहेगा डेटाबेस में, या डेटाबेस से कुछ सर्च करवाना रहेगा, या अपडेट या डिलीट करवाना रहेगा। तो मतलब हमें डेटाबेस के साथ क्या करना है, कम्युनिकेशन करना है। डेटाबेस के लिए हम MySQL software use कर रहे हैं और फ्रंट एंड में हमने लैंग्वेज यूज़ की है P H P। तो हमें दोनों को आपस में कनेक्ट करना पड़ेगा। तो एक हम फाइल बनाएंगे जिसमें हम P H P को MySQL के साथ कनेक्ट करने का कोड लिखेंगे और उसके अलावा जो भी हमारी क्वेरीज रहेंगी इंसर्ट की, अपडेट की, डिलीट की, तो वो सब कैसे एग्जीक्यूट होंगी वो मैं इस फाइल के अंदर लिखूंगा। तो मैंने एक फ़ाइल यहाँ पे क्रिएट कर ली, न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट। इसका नाम मैंने दे दिया डी बी कॉन्फ़िगर। नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, मैंने रख दिया database configuration dot P H P. ठीक है, इस फाइल का एक्सटेंशन आपको रखना है dot P H P. Notepad plus plus के साथ एडिट किया और सबसे पहले मैंने P H P tag open किया, then after last में मैंने P H P tag को क्लोज़ किया। अब यहाँ पे मैंने कुछ पैरामीटर्स बता दिए, जैसे कि मैंने मुझे सारी इन्फॉर्मेशन बतानी पड़ेगी कि जो हम सर्वर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, वो कौन सा है। तो हम तो लोकल सर्वर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। फिर हमारा जो MySQL है उसका यूज़र नेम क्या है, पासवर्ड क्या है। तो जो फ्रेंड्स MySQL होता है बाय डिफ़ॉल्ट उसका जो यूज़र नेम होता है वो होता है रूट। ठीक है, ये आप देखेंगे यूज़र नेम होता है बाय डिफ़ॉल्ट रूट और पासवर्ड बाय डिफ़ॉल्ट होता है कुछ नहीं। ठीक है, और हमने जो डेटाबेस बनाया था उसका नाम था सिविल प्रॉब्लम P H P। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन की हमें ज़रूरत पड़ती है कनेक्शन बनाने के लिए। तो मैंने कुछ वेरिएबल बना दिए, डी बी सर्वर, इसमें मैंने असाइन कर दिया। हम जो सर्वर यूज़ कर रहे हैं वो लोकल सर्वर है, अपने ही सिस्टम में हम चला रहे हैं। तो यहाँ पे हम एड्रेस देंगे one twenty seven point zero point zero point one. ठीक है, आप या तो ये लिखेंगे या तो इसकी जगह आप लोकल होस्ट भी लिख सकते हैं। ठीक है, आप लोकल होस्ट लिखिए इस डबल कोट्स के अंदर या one twenty seven point zero point zero point one लिखिए, तो इन दोनों का एक ही मतलब होता है। फिर उसके बाद डी बी यूज़र, ठीक है, डेटाबेस का यूज़र जो है हमारा बाय डिफ़ॉल्ट रूट होता है। ठीक है, फिर बाय डिफ़ॉल्ट जो पासवर्ड होता है ठीक है, ये तो मैंने वेरिएबल्स बनाए हैं, आप इसमें वेरिएबल्स के नाम कुछ भी रख सकते हो। पासवर्ड जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है वो कुछ नहीं देता है। ठीक है, अगर हमने जैम्प में जाके सेटिंग करके पासवर्ड वगैरह लगाया है तो हमें वो देना है, यूज़र नेम वगैरह हमने कुछ क्रिएट किया है तो हमें वो देना है। अदरवाइज़ बाय डिफ़ॉल्ट जो जैम्प के अंदर MySQL होता है उसमें कोई user name user name root होता है और पासवर्ड कुछ नहीं होता है। ठीक है, फिर डेटाबेस का नाम, ठीक है, मैंने एक और वेरिएबल बना दिया। ये सारी चीज़ें वैसे मैं डेटाबेस की कनेक्टिविटी जब मैंने पीएचपी के लेक्चर्स अलग से सीरीज़ बनाई हुई है उसमें भी मैंने डेटाबेस की कनेक्टिविटी में ये सारी चीज़ें बताई हुई हैं। ठीक है, तो इसी में थोड़ा इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट ट्रैक में आपको बता रहा हूँ। ठीक है, अब हमारे डेटाबेस का नाम क्या है? डेटाबेस का नाम है सिविल प्रॉब्लम पीएचपी। तो यही नाम हमें यहाँ लिखना है, मैं यहीं से कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, सिविल प्रॉब्लम पीएचपी हमारे डेटाबेस का नाम है। तो ये नाम आपको ध्यान से वही रखना है जो आपने जिस नाम का डेटाबेस बनाया है। कोई दूसरा प्रोजेक्ट आप करेंगे तो जिस ना उसमें कोई दूसरा डेटाबेस होगा तो वो नाम आप यहाँ पे लिखेंगे। अब हम कुछ फंक्शंस बनाएंगे। तो पहला फंक्शन मैं बनाता हूँ। फंक्शन बनाने के लिए फंक्शन, फिर फंक्शन का कुछ नाम देंगे। तो फंक्शन का नाम मैंने रख दिया my underscore insert update delete, नाम कुछ भी रख सकते हैं। ये जो मैंने माई आई यू डी लिखा है, आई यू डी का मतलब है इंसर्ट अपडेट डिलीट। ठीक है, ये फंक्शन मैं बना रहा हूँ इंसर्ट अपडेट और डिलीट की कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए। ठीक है, और इसलिए शॉर्ट फॉर्म में मैंने इसका नाम आई यू डी रख दिया। वैसे कुछ भी नाम देता, जो नाम देता उसी से फिर मैं उसको कॉल करता। ठीक है, अब इसके अंदर मुझे पास करना है क्वेरी। जब मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा, वैसे हम इस फंक्शन को इस वाले पेज से कॉल नहीं करेंगे, हम बाकी जो पेजेस बनाएंगे साइन अप का या लॉगिन का या कोई भी हम फॉर्म फिल करेंगे तो जब बटन पे क्लिक करेंगे तो हम इस हम इस फंक्शन को कॉल करेंगे। ठीक है, और जब फंक्शन को कॉल करेंगे तो हमने जो भी फॉर्म फिल किया होगा उस फॉर्म का डेटा हम पहले तो वेरिएबल्स में रिसीव करेंगे, और वेरिएबल से फिर हम एक वेरिएबल का यूज़ करते हुए हम एक क्वेरी बनाएंगे। ठीक है, और वो सब हम यहाँ पे पास करेंगे इसके अंदर। मतलब कहने की बात ये है कि हम यहाँ पे क्वेरी पास करेंगे। तो हम एक वेरिएबल बना लेते हैं, उसमें क्वेरी को रिसीव करेंगे। ठीक है, बाकी जब हम कॉल करेंगे तो आपको क्लियर होगा। ठीक है, तो इसमें मैं एक वेरिएबल मैंने बना दिया, नाम में कुछ भी रख सकता था, एस क्यू एल की क्वेरी में इसमें पास करूँगा। उसके बाद मुझे ये सारे जो वेरिएबल ऊपर आप देख रहे हैं वो इस फंक्शन के अंदर यूज़ करना है। तो आपको पता है कि फंक्शन के बाहर बने हुए वेरिएबल जब फंक्शन के अंदर यूज़ करते हैं तो आप ग्लोबल कीवर्ड लिखते हैं, ग्लोबल और वेरिएबल्स का नाम। तो ये चारों वेरिएबल जो ऊपर मैंने बनाए हैं उसको मुझे अंदर भी यूज़ करना है। तो ग्लोबल डी बी सर्वर और D B user, then D B password, then D B name. ठीक है, तो ये सारे हमने यहाँ पे वेरिएबल्स के नाम जो फंक्शन के बाहर आप फंक्शन के ऊपर आप देख रहे हैं वो सब आपको फंक्शन के अंदर भी अगर यूज़ करना है तो आपको ये ग्लोबल कीवर्ड लगाना पड़ेगा। ठीक है, ताकि न्यू वेरिएबल्स क्रिएट ना हो, जो पहले बने हुए हैं उसी को हम यूज़ करें और उसी वैल्यू के साथ यूज़ करें जो ऊपर हमने दी हुई है। ठीक है, अब सबसे पहले अपन को कनेक्शन बनाना है। हमें कमांड तो एग्जीक्यूट करनी है जो हमें यहाँ पे रिसीव होगी, बट कमांड तभी एग्जीक्यूट होगी जब हम डेटाबेस के साथ कनेक्शन बनाएंगे। तो उसके लिए हमारे पास फंक्शन रहेगा MySQL underscore connect. ठीक है, आप MySQL आई का भी यूज़ कर सकते हैं या MySQL का भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अभी फ़िलहाल के लिए MySQL use कर रहा हूँ। ठीक है, MySQL underscore connect, और इसमें मुझे तीन पैरामीटर देने पड़ेंगे, डेटाबेस सर्वर का नाम, कॉमा डेटाबेस पासवर्ड, फिर डेटाबेस नेम। ठीक है, कनेक्शन एस्टेब्लिश करने के लिए यहाँ पे हमें तीन पैरामीटर पास करने पड़ते हैं, server, password and user name. ठीक है, पासवर्ड वैसे बाद में रहेगा, पहले यूज़र नेम आएगा। ठीक है, server, user name, then password. ठीक है, ये सीक्वेंस में ही आपको पैरामीटर रखना है, पहले सर्वर, फिर यूज़र नेम, फिर पासवर्ड। और अब यहाँ पे क्या होगा, अगर हमने सब कुछ सही दिया है, यूज़र नेम और पासवर्ड और सर्वर का नाम सब कुछ सही है, तो कनेक्शन इस्टेब्लिश हो जाएगा। और अगर किसी रीज़न से कनेक्शन नहीं इस्टेब्लिश हो पाता है तो हम चाहते हैं प्रोग्राम यहीं पे टर्मिनेट हो जाए, तो हमने डाई मेथड का यूज़ कर लिया। ठीक है, डाई फंक्शन का यूज़ कर लिया और इसमें एक मैसेज दे दिया कनेक्शन फेल्ड।
ठीक है, अगर हमने कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे गलत दी, यूज़र नेम पासवर्ड या कुछ गलत है, तो कनेक्शन नहीं बनेगा। उस केस में डाई एग्जीक्यूट होगा। डाई के चलने से क्या होगा, नीचे जो भी कोड है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा, प्रोग्राम यहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा और एक मैसेज आ जाएगा कनेक्शन फेल्ड, जो हमने इसके अंदर लिखा हुआ है। जो भी आप मैसेज इसमें लिखेंगे वो आएगा, लेकिन ये डाई तभी चलेगा जब ये कनेक्ट नहीं चलेगा। और अगर कनेक्शन बन जाता है तो कनेक्शन बनने के बाद जो हमें इन्फॉर्मेशन मिलेगी उसको हम एक वेरिएबल के अंदर रिसीव कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद अब हमने कनेक्टिविटी तो कर ली है, लेकिन कनेक्टिविटी करने के बाद हमें बताना पड़ेगा कि हमें किस डेटाबेस पे काम करना है। जैसे यहाँ पे तो काफ़ी सारे डेटाबेस मेरे पास ऑलरेडी बने हुए हैं, लेकिन मुझे काम करना है सिविल प्रॉब्लम पीएचपी पे। तो डेटाबेस हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो उसके लिए कमांड, उसके लिए फंक्शन रहेगा MySQL underscore select underscore D B. ठीक है, इसके अंदर आप पास करेंगे अपने डेटाबेस का नाम। तो डेटाबेस का नाम मैंने एक वेरिएबल के अंदर स्टोर किया है, उस वेरिएबल का नाम मैंने यहाँ पे लिख दिया और साथ ही साथ ये भी मैंने बताया कि मैंने किस यूज़र नेम पासवर्ड सबका यूज़ किया है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन तो रखी हुई है इस वेरिएबल के अंदर। तो ये कनेक्शन आईडी भी हमें यहाँ पे देनी पड़ेगी, ये वेरिएबल का नाम आप कुछ भी रख सकते हैं। अब डेटाबेस जब हमारा सेलेक्ट हो जाएगा तो हमें क्वेरी को एग्जीक्यूट करना रहेगा। तो जो भी हमारी क्वेरी होती है इंसर्ट या अपडेट या डिलीट या सर्च की, तो उनको एग्जीक्यूट करने के लिए हमारे पास मेथड होता है MySQL underscore query, और इसके अंदर हम क्या पास करेंगे, क्वेरी को पास करेंगे। तो क्वेरी हम यहाँ पे रिसीव करेंगे, जो भी इंसर्ट अपडेट डिलीट सेलेक्ट की कमांड होगी वो आप यहाँ पे रिसीव करेंगे और उसको यहाँ पे भी यूज़ करेंगे। ठीक है, और साथ ही साथ क्वेरी को एग्जीक्यूट करते समय भी हमें ये कनेक्शन की इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी जो कि सी I D variable के अंदर रखी हुई है। अब जो इंसर्ट या अपडेट या डिलीट की कमांड हम यहाँ पे रिसीव करेंगे उस कमांड को एग्जीक्यूट करने का काम रहेगा इस मेथड का। लेकिन कमांड एग्जीक्यूट करने के बाद कितने रिकॉर्ड इंसर्ट अपडेट डिलीट हुए उसको काउंट करने के लिए आप यूज़ करते हैं MySQL underscore affected underscore rows. ठीक है, जो भी ये MySQL के मेथड आप देख रहे हैं तो ये नोटपैड प्लस प्लस में आपको इस तरीके से ब्लू कलर में दिखाई देंगे। MySQL underscore affected underscore rows, इसमें आपको कनेक्शन आईडी देना पड़ेगा।
और यह आपको काउंट करके बताएगा कि इस क्वेरी के चलने से कितने रिकॉर्ड इंसर्ट अपडेट डिलीट हुए, वो आप रिसीव कर लेंगे किसी वेरिएबल के अंदर। ठीक है, अब कनेक्शन हमारा यहाँ पे इस्टेब्लिश हुआ था, डेटाबेस सेलेक्ट हुआ, क्वेरी एग्जीक्यूट हो गई, हमने काउंट कर लिया क्वेरी चलाने से कितने रिकॉर्ड इंसर्ट अपडेट डिलीट हुए। अब हमारा काम है कनेक्शन को क्लोज कर देना। ठीक है, क्योंकि कनेक्शन एक इम्पोर्टेंट रिसोर्स होता है सिस्टम का, तो जब उसकी ज़रूरत पड़ती है तभी हम उसका ओपन करते हैं उसको, और जैसे ही हमारा काम ख़त्म हो जाता है तो उसको क्लोज़ कर देते हैं। तो MySQL underscore close को मैंने यूज़ किया। इसमें भी हमें कनेक्शन आईडी को पास करना पड़ेगा। ठीक है, अब कितने रिकॉर्ड इंसर्ट अपडेट डिलीट हुए वो काउंट करके हमारे पास एन वेरिएबल के अंदर आएगा और उसको हम रिटर्न करवा देंगे। तो रिटर्न कहाँ पे होगा, जहाँ पे हम फंक्शन को कॉल करेंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें हम डेटाबेस के लेक्चर्स में भी देख चुके हैं। पीएचपी के जो मैंने डेटाबेस के लेक्चर्स बनाए हैं आप उसको भी देख सकते हैं। सो, ये हमने एक फंक्शन तो बना लिया, हमें इस तरीके से एक दो फंक्शन और बनाने रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.